इस योजना का मुल्य कितना बड़ा है पानी के प्रती आप लोगों की संबेदन सिल्टा कितनी है परिवार में जैसे शादी ब्याहो ऐसा माहोल आपने बना दिया है इसका मटलब हुआ कि सरकार आपकी समस्याओं को भी समझती है समस्याओं के समाधान में सही दिसा में आगे भी बढ़ रही है और जब आप इतनी बड़ी मात्रा में जुड़े हैं उत्सा उमंग के साथ जुड़े हैं तो मुझे पक्का विश्वास है कि योजना सोचा है उससे जल्दी होगी हो सकता है पैसे भी बचाने आप लोग और अच्छा काम करें क्योंकि जन भागी जारी होती है तो बहुत बड़ा प्रणाम मिलता है माग विद्यावासिली की हम सभी पर विशेश कुर्पा है कि आज इस खेत्र के लाखों परिवारों के लिए इस बड़ी योजना की शुरुवात हो रही है इस योजना के तहट लाखों परिवारों को उनके घरों में नल से शुद्ध पे जल मिलेगा इस आयोजन में हमारे साथ जुड़ी हुई उत्तर प्रदेश के राजपाल स्रीमति आनंदिवेन पटेल जी सोन भदर में उपस्तित उत्तर प्रदेश के यश्रश्वी मुक्ष मंत्री स्रिमान योगी आदित्यनाज जी केंद्रिय मंत्रि मंगल के मेरे सहयोगी यूपी सरकार में मंत्री बाई महेंद्र सीजी अन्य मंत्रीगण सावसत और विधायगण विंद्य छेत्र के सभी बहनों और वहाँ पर उपस्तित सभी भाईयों को गी मैं बहुत बहुत अभेनंदन करता हूँ साथियों विंद्य परवत का ये पूरा विस्तार पुरातन काल से ही विश्वास का पवित्रता का आस्था का एक बहुत बड़ा केंद्र रहा है उत्तर प्रदेश में तो कई लोग जानते हैं रहिमदास जी ने क्या कहा था रहिमदास जी ने भी कहा जापर दिपदापरत है जापर दिपदापरत है सो आवत यही देश भाई और भेनों रहिमदास जी के इस विश्वास का कारण इस छेत्र के अपार समसादन थे यहां मौजूद अपार संभावना थी बिंद्यान्चलसे, शिप्रा, बेण गंगा, सोन, महानत, नर्वदा कितनी ही नदियों की धारा वहां से निकलती है मा गंगा, बेलन और कर्मनाशा नदियों का भी आशिर्वात इस छेत्र को प्राप्त है लेकिन आजादी के बाद दसकों तक अगर उपेक्षा का शिकार भी अगर कोई छेत्र हुआ है तो यही छेत्र सबसे अधीक हुआ है बिल्याच चल हो, बुंदेल खंड हो, एपुरा क्षेत्र संसाधनों के बावजूद अभाव का क्षेत्र बन गया इतनी नदिया होने के बावजूद इसकी पहचान सबसे अधीक प्यासे और सुखा प्रभावित छेत्रों से ही यही रही इस वजह से अनेकों लोगों को यहां से पलायन करने पर भी मजबूर होना पड़ा साथियों, बीते वर्षों में विद्यान्चल की इस सबसे बड़े परिशानी को दूर करने एक निरमतर काम किया गया है यहां गर गर जल पहुँचाने और सिंचाई की सुविधाओं का निरमान इसी प्रयास का एक बहुत एहम हिस्सा है इछले साल बुंदेलखंड में पानी से जुड़ी बहुत बड़ी परियोजना पर काम शुरू किया गया था जिस पर तेजी से काम चल रहा है बहुत बहुत बढ़ाई का यह अवसर है इन योजनाओं को सुरू होते देख तो चालिक स्लाग से भी जादा साथियों का जीवन बदल जाएगा इससे यूपी के देश के हर घर तक जल पहुँचाने के संकल को भी एक बहुत बड़ी थाकत मिलेगी यह परियोजना कोरोना संकरमन के बावजूत विकास यात्रा को तेजी से आगे बढ़ते उत्तर प्रदेश का भी एक उदारन है पहले जो लोग उत्तर प्रदेश के मिशे में धारनाएं बनाते थे अनुमान लगाते थे आज जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश में एक के बाद एक योजनाई लागू हो रही हैं उत्तर प्रदेश की सरकार की उत्तर प्रदेश सरकार के कर्मचारियों की एक छबी पूरी तरह बदल रही है इस दोरान जिस प्रकार यूपी में कोरोना से मुकामला किया जा रहा है बहार से गाउं लोटे स्रमिक साथियों का ध्यान रखा रोजगार का प्रबंद किया ये बहुत सामान्य काम नहीं है जी इतने बड़े प्रदेश में इतनी बारी किसे एक साथ इतने मोर्चों पर काम करना उत्तर प्रदेश ने कमाल करके दिखाया है मैं उत्तर प्रदेश की जनता को उत्तर प्रदेश की सरकार को और योगी जी की पूरी टीम को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों हर गल जल पहुँचाने के भ्यान को अब करीब करीब एक साल से भी उपर समय हो गया है इस दोरान देश में दो करोड साथ लाख से ज़्यादा परिवारों को उनके घरों में नल से सुद्ध पीने का पानी पहुचाने का इंतजाम हो चुका है और इसमें लाखों परिवार हमारे उत्तर परदेश के भी हैं हम अपने गाउं में रहने वाले गाउं वासी हमारे भाई और भेनों के लिए शहरों जैसी सुवीधाय उपलब्द कराने की निरंतर कोशिच कर रहे हैं आज जो परियोजनाय शुरू हो रही है उससे भी इस अभियान को और गती मिलेगी इसके अलावा अटल भूजल योजना के तहट पानी के स्तर को बढ़ाने के लिए जो काम हो रहा है वो भी इस छेतर को बहुत मदद करने वाला है भाई और भेनों हमारी यहां कहा जाता है एक पंथ दो काज लेकिन आज जो योजनाय बनाई जा रही है वहां तो एक पंथ अनेक काज उनसे अनेक लक्ष सिद्ध हो रहे है जल जीवन मिशन के तहट गर गर पाईप से पानी पहुँचाने की वज़े से हमारी माताओं बहनों का जीवन आसान हो रहा है इसका एक बढ़ा लाप गरीब परिवारों के स्वास्त को भी हुआ है इससे गंदे पानी से होने वाली हैजा, टाइफोईट, इंसेफिलेट एफिलाइटिस जैसी अनेक बिमारियों में भी कमी आ रही है यही नहीं इस योजना का लाप इंसानों के साथ साथ पशूद्धन को भी हो रहा है पशूद्धन को साथ पानी मिलता है तो वो भी स्वस्त रहते हैं पशूद्धन स्वस्त रहें और किसान को, पशूद्धन को परेशानी ना हो इस उद्देश को लेकर भी हम आगे बढ़ रहे हैं यहाँ यूपी में तो योगी जी की सरकार के प्रयासों से जिस प्रकार इनसेफलाइटिस के मामलों में कम ही आई है उसकी चर्चा तो दूर दूर तक है एक्सपर्ट लोग भी इसकी चर्चा करते हैं मासुम बच्चों का जीवन बचाने के लिए योगी जी और उनकी पूरी ट्विम को मैं मानता हूँ हर उत्तर प्रदेश वासी इतने आशिरवाद देता होगा इतना आशिरवाद देता होगा शायद जिसकी हम कलपना नहीं कर सकते हैं जब विद्यान चलके हजारों गावों में पाइप से पानी पहुँचेगा उनका शारीक और मानसिक विकास और बहतर होगा इतना ही नहीं जब शुद्ध पानी मिलता है तो पोशन के खिलाब जो हमारी लडाई है पोशन के लिए हम जो महनत कर रहे हैं उसके भी अच्छे फ़ल उसके कान मिल सकते हैं साथियों जल जीवन मिशन सरकार के उस संकल्ब का भी हिस्सा है जिसके तरह स्वराज की शक्ति को गाउं के विकास का माद्यम बनाया जा रहा है इसी सोच के साथ गराम पंचायक को स्थानिय संस्ताओं को अधिक से अधिक अधिकार दिये जा रहे हैं जल जीवन मिशन में पानी पहुचाने से लेकर पानी के प्रबंदन और रख रखाव पर भी पूरा जोर है और इसमें भी गाउं के लोगों की भूमी का बहुत अहम है गाउं में पानी के स्थोतों के सवरक्षन को लेकर भी काम किया जा रहा है सरकार एक साथी की तरह है एक सहायक की तरह है आपकी विकास यात्रा में एक भागिदार की तरह आपके साथ है जल जीवन मिशन ही नहीं बलकी प्रदान मंत्री आवास योजना के तहत जो गरीबों के पक्के घर बन रहे हैं उसमें भी यही सोच प्रदर्शित होती है किस छेत्र में कैसा घर हो किस सामान से घर बने पहले की तरह यह अब दिल्ली में बैट करता है नहीं होता है अगर किसी आदिवासी गाउं में विशेश परंपरा के घर बनते हैं तो वैसे ही घर बने दिल्ली वाले सोचते हैं वैसे नहीं वहां का आदिवासी जो चाहेगा जैसा चाहेगा जैसी उसकी रहें सहने वैसा घर बने ये सुविदा दी गई है भावी और बहनों जब अपने गाउं के विकास के लिए खुद फैसले लेने के स्वतंतरता मिलती है उन फैसलों पर काम होता है तो उसे गाउं के हर व्यक्ति का आत्मविश्वास बढ़ता है आत्म निर्भर गाउं आत्म निर्भर भारत के भ्यान को उसके कारान बहुत बड़ा बल मिलता है इससे लोकल स्थर पर पैदा होने वाले सामान की खपत ज़्यादा होती है लोकल स्थर पर ही जो कुशल लोग है उनको रोजगार मिलता है राजमिस्त्री हो फीटर हो प्लंबर हो इलेक्रिशन हो ऐसे अनेक साथियों को गाउं में या तो गाउं के पास ही रोजगार के साधन बनते हैं साथियों हमारे गाउं को गाउं में रहने वाले गरीबों को आदिवाचियों को जितनी प्रात्मिक्ता हमारी सरकार दे दी उतनी पहले नहीं दी गई गरीब से गरीब को LPG गैस सिलिंडर देने की योजना से गाउं में जंगल से सटेक शेत्रों को डबल लाब हुआ है, दोहरा लाब हुआ है एक लाब तो हमारी बहनों को धुए से लकडी की तलास में लगने वाले समय और स्रम से मुक्ति मिली यहां इतनी बड़ी मात्रा में जब माताय बेहने बैठी है पहले जब हम लकडी से चुला जलाते थे, खाना पकाते थे तो हमारी माताओं बेहनों के शरीर में एक दिन में चार सो सिगारेट जितना दुआ जाता था गर में बच्चे रोते थे माँ खाना पकाती थी, चार सो सिग्रेट जितना दुआ इन माताओं बेहनों के शरीर में जाता था क्या होगा उनके हाल का? उनके शरीर का क्या हाल होता होगा? उसको मुक्ति दिलाने का एक बड़ा भियान हमने चलाया और गर गर गैस का चूला, गैस का सिलिंडर ताकि मेरी इन गरीब माताओं बैतों को उन चार्ट सो सिगारेट जितना धुआ अपने शरीर में न लेना पड़े ये काम करने का प्रयास काया है दूसरी तरफ, इंदन के लिए जंगलों के कटान की मजबूरी भी इससे खत्म हुई है देश के बाकी गाउँ के तरफ, यहां भी बिजली की बहुत बड़ी समस्या थी आज एक खेत्र, सौर उर्जा के खेत्र में, दुनिया में अग्रणी बनते जा रहा है भारत का अहम कैंद्र है मिर्जापुर का सौर उर्जा प्रांट, यहां विकास का नया अध्याय लिख रहा है इसी तरह, सिंचाई से जुड़ी सुविधाओं के अभाव में विध्यान्चल जैसे देश के अनेक खेत्र, विकास की दोड़ में पीछे रह गए लेकिन इस खेत्र में बर्सों से लटकी, सिंचाई परियोजनाओं को पूरा किया जा रहा है वहीं दूसरी तरफ, बंजर जमीन पर किसान सौर उर्जा से बिजली पैदा करके अतिरिक कमाई कर सके, इसके लिए भी मदद की जा रही है हमारा अन दाता उर्जा दाता बने, वो अन पैदा करता है, लोगों को का पेट भरता है अब वो अपने ही खेत में उसके साथ साथ उर्जा भी पैदा कर सकता है, और लोगों को प्रकाश भी दे सकता है हम विंद खेत्र के विकास के लिए हर संभो प्रयास कर रहे हैं चाहे वो medical infrastructure बनाना हो या फिर इस इस इलाके में सडकों का निर्मान सभी पर बहुत तेज गती से काम चल रहा है बिजली की स्थीती पहले क्या थी और अब कितनी बहतर है ये आप भी भली भाती जानते हैं भाई और भेनों गाउं में विश्वास और विकास की कमी में एक और बड़ी समस्या रही है गर और जमिन से जुड़े विवाद इस समस्या को उत्तर पदेश के इस हिस्से में रहने वालों से बहतर भला कौन समझ सकता है कारण ये है कि पीड़ी दर पीड़ी रहने के बाद उसके बाद भी गाउं की जमीन के कानूनी कागज नहीं थे अगर उनका घर है तो उस घर के समझ में भी कितना है लंबा है कितना चोड़ा है क्या उसके साइज है कागज कहा है कुछ नहीं था दसकों से लोग ऐसे ही जीते रहें समझ सकों जेलते रहें विबाद बढ़ते गए और कभी कभी तो मारधार हो जाती है गला काटने तक पहुंचाता है मामला भाई भाई के भी जगणा हो जाता है एक फुट जमिन के लिए एक पडोसी के दाद दुसरा पडोसी का लड़ा ही हो जाती है अब इस समस्या के स्थाही समाधान के लिए स्वामित्व योजना के तहट यूपी में ड्रोन टेक्नलोजी से घर और जमिन के नक्षे बनाए जा रहे इन नक्षों के आधार पर गर और जमिन के कानूनी दस्तावेच गर और जमिन के मालिक को सौपे जा रहे इससे गाउं में रहने वाले गरीब आदिवासी बंचित साथी भी कबजे की आसंका से निश्चिन्थ होकर अपना जीवन व्यक्तित कर पाएंगे वरना मुझे तो मालूम है गुजरात में तो आपके इक्षेतर के बहुत लोग काम करते हैं तो कभी उन से मैं बात करता था कि भी क्यों चले गए थे तो कहें ने ने भाई हमारा तब वहां जमीन का जगड़ा हो गया हमारे घर का किसी ने कबजा कर लिया मैं यहां काम करता था कोई घर में गुज गया अब यह कागज मिलने के बाद यह सारी संकटों से आप मुक्त हो जाएंगे यही नहीं जरूरत पढ़ने पर गाउं के अपने घर के जो दस्तावज है जो कागज है उससे अगर आपको कर्ज लेने की जरूरत पढ़ी है बैंक से लोन लेने की जरूरत पढ़ी तो अब आप उसके हकदार बन जाएंगे आप जा सकते हैं कागज दिखा करके बैंक से लोन ले सकते हैं आज सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास ये मंत्र देश के हर हिस्से, हर नागरिक के विश्वास का मंत्र बन चुका है आज देश के हर जन, हर खेत्र को लग रहा है कि उस तक सरकार पहुंच रही है और वो भी देश के विकास में भागिदार है हमारे जन जातिय खेत्रों में भी, आज ये आत्म विश्वास में बनी भाती उसमें एक नई ताकत आई है, और मैं इसको देख पा रहा हूँ आदिवासी अंचलों में मुल्च सुमी थाएं तो आज पहुंची रही है बलकि इन खेत्रों के लिए विशेश योजनाओं के तहट भी काम किया जा रहा है जन जातिये युवाओं के शिक्षा के लिए देश में सैंकडों नए एकलब्वे मॉडल आवासी स्कूल स्विकृत किये गए है इसमें हमारे आदिवासी इलाकों के बच्चों को होस्टेल की सुविधा उपलब्द होगी इसमें से अनेक स्कूल यूपी में भी खुल रहे हैं कोशिज यह है कि हर आदिवासी बाहुल्यक ब्लॉग तक इस व्यवस्ता को पहुँचाया जाए पढ़ाई के साथ साथ कमाई की संभावनाएं भी तनाशी जा रही है वन उपजों की जादा किमत आदिवासी साथियों को मिले इसके लिए साड़े बारा सो वन धन केंद्र पूरे देश में खोले जा चुके हैं इनके माध्यम से सेंकडो करोड रुप्य का कारोबार भी किया गया है यही नहीं अब आत्म निर्भर भारत अभ्यान के तहट वनोपज आधारित उद्योंग भी आदिवासी क्षेत्रों में लगे इसके लिए भी जरूरी सुविधाएं तयार की जा रही है आदिवासी क्षेत्रों के विकास के लिए पैसे की कमी ना हो इसके लिए डिस्ट्रीक मिनरल फंड बनाया गया है सोच ये हैं कि आदिवासी क्षेत्रों से निकलने वाली संपदा का एक हिसा उसी क्षेत्र में लगे उत्तर प्रजेश में भी इस फंड में अब तक लगबग आठ सो करोड रुपिये इखट्था किये जा चुके हैं इसके तहट साड़े छे अजार से जादा प्रोजेक्ट स्विकृत्वी किये जा चुके हैं और सैंक्रो प्रोजेक्ट पूरे भी हो चुके हैं साथियों ऐसे ही काम आज भारत के आत्म विश्वास को प्रति दिन बढ़ा रहे हैं इसी आत्म विश्वास के दम पर आत्म निर्भर भारत बनाने में हम सभी जूटे हैं मुझे विश्वास है कि विंद जलापूर्ती योजना से ये आत्म विश्वास और मजबूत होगा हाँ इस बीच आपको ये भी याद रखना है कि कोरोना संक्रमन का खत्रा अभी भी बना हुआ है दो गज की दूरी मास्क और साबून से साप सपाई के नियम किसी भी हालत में भूलने नहीं है जरासी ढिलाई खुद को परिवार को गाउं को संकट में डाल सकती है दवाई बनाने के लिए हमारे वैज्ञानिक कठीन तब कर रहे हैं दुनिया भर के वैज्ञानिक लगे हुई है सबसे धनवान देश के लोग भी लगे हैं और गरीब देश के लोग भी लगे हैं लेकिन जब तक दवाई नहीं तब तक दिलाई नहीं आप इस बात को ध्यान में रखेंगे इसी विश्वास के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत शुब कामणा है लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले